Hi everyone, welcome to CUET Adda and I know कि CUET UG की काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट्स के पास पहुंच चुकी है, बट CUET PG वाले बच्चे कहीं ना कहीं अभी भी परेशान हैं। सो, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को देने वाली हूँ थ्री मेजर अपडेट्स जो कि आप लोगों के नोटिस के फॉर्म में आपको पहुंचाई गई हैं CUET PG की तरफ से। सो, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम चीज़ें समझ पाए PG के बारे में। सबसे पहली चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आज है फिफ्थ ऑफ मे और आज है आपका लास्ट डे एप्लीकेशन फॉर्म के सबमिट होने का। आपकी जो पहले एप्लीकेशन फॉर्म की डेट थी वो उन्नीस अप्रैल थी, लेकिन अब इसे बढ़ा करके कितना कर दिया गया है, फिफ्थ ऑफ मे। सो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर दिखाना चाहती हूँ this one, आप जहाँ पर देख सकते हो clearly it is mentioned over here कि आपके पास फिफ्थ मे शाम के नौ बज करके पचास मिनट से पहले पहले आपको क्या करना है, अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर लेना है। दूसरा, अगर आपको फॉर्म की फीस सबमिट करनी है तो उन्होंने थोड़ा सा एक्सटेंड करके टाइम दे दिया आपको, आपको ग्यारह बज के पचास मिनट से पहले पहले अपना फॉर्म का जो फीस है वो सबमिट कर देना है। अगर इन दोनों में से कोई भी चीज़ अगर आपकी रह जाती है सो ऑफकोर्स आप एडमिशन के लिए वैलिड नहीं रहोगे या एप्लीकेबल नहीं रहोगे। नेक्स्ट is कि आपका करेक्शन विंडो भी ओपन हो रहा है फ्रॉम सिक्स टू एट। तो अगर आपको कोई यूनिवर्सिटी पर्टिकुलर ऐड करनी है या आपको कोई कोर्स ऐड करना है या टेस्ट पेपर कोड ऐड करना है तो फिर आप उसको ऐड कर सकते हो। तो ये वो चेंजेस हैं जो आप कर सकते हो। इसके अलावा इन्होंने यहाँ पर और भी चीज़ मेंशन करी है कि अगर आप एप्लीकेशन फीस की बात करो तो क्या एक्स्ट्रा देनी पड़ेगी आपको। तो यहाँ पर इन्होंने क्लियरली बोला है कि अगर आप किसी भी एक्स्ट्रा पेपर को ऐड करते हैं तो आपको एप्लीकेशन फीस बढ़ा करके देनी पड़ेगी। सपोज आपने पहले तीन पेपर के लिए भरा हुआ था, हज़ार रुपये फीस दी थी, आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते थे, बट अब आपने सोचा कि आप एक और कोड ले लो क्योंकि कोई न्यू यूनिवर्सिटी ऐड हुई है जिसमें वो कोर्स है। सो आप क्या करोगे, आप उसमें फाइव हंड्रेड रुपीज़ दोगे, दो लेते हो तो हज़ार, ऐसे ही बढ़ते चले जाएंगे। सो वो कैटेगरी टू कैटेगरी वरी करेगा, उसको ज़रूर से ज़रूर एक बार देख लेना। ये तो पहली न्यूज़ थी, पहली इन्फॉर्मेशन थी और बहुत इंपॉर्टेंट थी। दूसरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जिन्होंने अपने आप को इसमें ऐड किया है, कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने अपने कोर्सेज को रिमूव किया है, है ना, तो आ, कि कुछ कुछ ने मॉडिफिकेशंस भी किए हैं। सो उसका भी जो हमारे पास ब्रोशर है वो यहाँ पर आ गया है। यहाँ पर टोटल आप देखो ट्वेल्व पॉइंटर्स दिए गए हैं एज एन इन्फॉर्मेशन जो कि आपको चेंजेस देखने के लिए यहाँ पर मिल रहे हैं। आईएलएम यूनिवर्सिटी की बात करूं, अमिटी अमिटी यूनिवर्सिटी की बात करूं उत्तर प्रदेश की, या फिर हेमवती नंदन बहुगुणा के बारे में बात करूं, सो आईएलएम ने ज्वाइन कर लिया है CUET PG को, राइट। अमिटी यूनिवर्सिटी ने भी ज्वाइन कर लिया है। वहीं हेमवती नंदन भागुना के बहुगुणा के बारे में बात करें हम, जो कि श्रीनगर की है, ठीक है, इसने कुछ कोर्सेज ऐड किए हैं अपने। पीपल यूनिवर्सिटी ऑफ भोपाल के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसने अपने जो अभी अभी CUET PG को ज्वाइन कर लिया है। फिर अगर आप त्रिपुरा यूनिवर्सिटी के बारे में बात करोगे तो उसने अपने कोर्स को मॉडिफाई किया हुआ है। सांची यूनिवर्सिटी ऑफ बुद्धिस्ट के बारे में अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पर इन्होंने अपने कुछ कोर्स में मॉडिफिकेशन किया हुआ है और साथ ही साथ में कुछ कोर्सेज डिलीट भी किए हैं।
गति शक्ति विश्वविद्यालय के बारे में बात करें तो उन्होंने अपने कोर्सेज को हटा लिया है, रिमूव कर लिया है। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के बारे में अगर बात करें तो इन्होंने भी अपनी अपने कोर्सेज को रिमूव किया है। आईएलएम यूनिवर्सिटी गुरुग्राम के बारे में अगर हम बात करेंगे यहाँ पर, सो इन्होंने ज्वाइन कर लिया है आपका CUET PG। और फिर यहाँ पे आ रहा है विनोद बिहारी महतो यूनिवर्सिटी, जो कि बहुत स्पेसिफिकली दे रहे हैं कि इन्होंने अपना एक कोर्स ऐड किया हुआ है। अब आपको हो सकता है कि यहाँ पर ये आ रहा हो कि इन्होंने कोर्स कहाँ ऐड किए हैं, है ना, या फिर क्या मॉडिफिकेशंस किए हैं, कैसे पता चलेगा। तो इन्होंने दो अटैचमेंट्स दिए हुए हैं आपको, जिसमें आप चेक कर सकते हो। सो यहाँ पर आप आओगे, ये रहा पहला अटैचमेंट, जहां पर आपको ये पता चल जाएगा कि किस तरह के कोर्सेज को ऐड किया गया है। देखो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, course added, course added, right. So ये पूरा इन्होंने एक ये दिया हुआ है और कौन कौन सी जो यहाँ पर चेंजेस हुए हैं वो सारे के सारे आपको मिल जाएंगे। कौन सी यूनिवर्सिटीज ऐड हुई हैं, कौन से कोर्सेज ऐड किए गए हैं, वो आपका स्पेसिफिकली यहाँ पर मेंशन है। Can you see this course added लिखा हुआ है इन्होंने, पूरा का पूरा ब्रोशर दिया हुआ है। ये मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, कमेंट सेक्शन में भी पिन करवा दूंगी, तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर वॉच कर लीजिएगा। This is something which is really very important और आप इसी के हिसाब से बहुत सारी चीज़ें अपनी इंप्रूव भी कर सकते हैं और आपको लगेगा कि जो चीज़ आपके पास नहीं थी उसको आप ऐड या रिमूव भी कर सकते हो अकॉर्डिंगली। सो यहाँ पर काफ़ी सारे आपके अगर आप देखोगे तो ऑल टोटल कितने पेजेस हैं आपके पूरे, अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे लास्ट पेज आपका देखो, लास्ट यहाँ तक एंडेड है। सो आप देख सकते हो यहाँ पे साइड में लिखा हुआ होगा कि कितने कोर्स ऐड किए गए हैं, कितने कोर्स रिमूव किए गए हैं। तो टोटल 58 पेजेस का पूरा का पूरा ये नोटिस है। फिर मैं आती हूँ इधर एक और जो न्यू हमारे पास पब्लिक नोटिस आया, that is on 28 April 2023। इसमें इन्होंने लिखा हुआ है MVN university जो कि पालवल की है, वो CUET PG में ऐड हो चुकी है। फिर hitech institute of engineering and technology, right, Ghaziabad, जो कि अफिलिएटेड है doctor APJ Abdul Kalam technical university से, जो कि AKTU के नाम से फेमस है, उसने भी ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। सो ये hitech institute of engineering and technology, this is affiliated with AKTU। So ये भी अटैच हो चुकी है आपके CUET PG में। फिर आप बात करेंगे BHU, तो BHU ने अपने टेस्ट पेपर कोड्स को चेंज किया है, तो उसको जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि मुझे पता है बहुत सारे जो बच्चे हैं वो BHU के लिए जा रहे हैं। अब आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको वो चेंजेस सारे के सारे मिल जाएंगे। इन्होंने यहाँ पर स्पेसिफिकली बोला हुआ है, अटैचमेंट दिया हुआ है कि किस में आप जाकर के चेक कर सकते हैं। सो इट इज़ रिटन, इसका भी आप चेक कर सकते हैं कि ये कहाँ पर लिखा हुआ है, right. So I hope this is quite clear to everybody guys. Now this was the second information जिसमें मैंने आप लोगों को ये बताया कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज और कोर्सेज को ऐड और मॉडिफाई किया गया है। अब मैं तीसरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर जरूर से जरूर देना चाहूंगी, that is also really very important. बच्चे परेशान हैं एग्जाम डेट्स के लिए और एग्जाम डेट्स भी आपकी ऑलमोस्ट देख रहे हो आप यहाँ पर, आपकी एग्जाम डेट्स भी आ चुकी हैं और एग्जाम डेट्स को हम एक बार यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर मैं आती हूँ एग्जाम डेट्स के लिए। Exam day examination date for common university अगर आप देखना चाहोगे तो इसको ओपन कर लो आप। ये रहा आपका exam date. So fifth of June से ट्वेल्थ ऑफ जून की आपको डेट दी गई है, है ना।
अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म की डेट एक्सटेंड हो सकती है तो माइट भी आपके एग्जाम्स की डेट भी एक्सटेंड हो सकती है, बट अभी स्पेसिफिक डेट इन्होंने यही दी है कि फिफ्थ ऑफ जून से ट्वेल्थ ऑफ जून के बीच में आपका पेपर हो जाएगा। सो ये पूरा का पूरा डिपेंड करेगा CUET UG के पेपर पे। CUET UG की जो डेट आई है वो ट्वेंटी फर्स्ट मई से टू थर्टी फर्स्ट मई की आई है। अगर वो एक्सटेंड नहीं होती है तो ऑब्वियसली इसकी भी डेट्स एक्सटेंड होने के कोई भी चांस नहीं है, क्योंकि आपको पता होगा कि CUET UG के लिए फर्स्ट टू सेवन जून का इन्होंने रिजर्व डेट दिया हुआ है, राइट। तो अगर वो आगे शिफ्ट होता है तो ये भी आगे शिफ्ट होने के चांसेस है। फिलहाल अभी यहाँ पर इन्फॉर्मेशन यही है कि आपके जो एग्जाम्स हैं वो अभी हो जाएंगे। अब बात आती है कि मैम हम प्रेपरेशन कैसे करें। अब प्रेपरेशन में अगर आप जाओगे तो CUET के पीजी के बहुत सारे कोर्सेज हैं जिसमें पार्ट ए और पार्ट बी है। और पार्ट ए बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि वो सौ नंबर का है अकेले, और पार्ट बी आपका जो है वो तीन सौ नंबर का है। आपके ऑल टोटल सौ क्वेश्चन आने हैं, राइट, और पच्चीस क्वेश्चन आपके आने हैं किससे, आपके पार्ट ए से, और पचहत्तर क्वेश्चंस आपके आने हैं किससे, पार्ट बी से। ऑल टोटल आपका अगर हर एक क्वेश्चन की बात करोगे तो चार नंबर का है। सो हम यहाँ पर पार्ट ए की बात करेंगे। अगर आप CUET की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको नहीं समझ में आ रहा कि पार्ट ए कहाँ से पढ़े, बहुत वैलिड सी चीज़ है और बहुत ऑब्वियस भी है कि क्यों नहीं समझ में आ रहा होगा। द रीज़न इज कि सिलेबस ही मेंशन नहीं है कि क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, कि किन किन क्वेश्चंस को करना चाहिए किन क्वेश्चंस को नहीं करना चाहिए। सो वो बहुत ही स्पेसिफिकली हमारे टीचर्स ने आप लोगों को स्पेसिफिकली क्लासेस दे करके पढ़ाया हुआ है। सो अगर आपको पढ़ाई करनी है, प्रॉपर स्पेसिफिकली पढ़ना है फॉर CUET PG, तो आप हमारे CUET UG में ही जाओगे और यहाँ पर अलग से CUET PG का एक कोर्स हमने प्रोवाइड किया हुआ है, CUET post graduate, if you can see, right. तो मेरे को आई थिंक बैक जाना पड़ेगा। ये रहा CUET पोस्ट ग्रेड। तो आपको क्या करना है, आपको सक्सेस 2.0, सक्सेस 2.0 बैच के लिए जाना है। एंड सक्सेस 2.0 बैच के लिए जैसे ही आप जाएंगे यू विल गेट दैट कि आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चंस करवाए जा रहे हैं, पूरी कॉन्सेप्चुअल वीडियोस प्रोवाइड करी जा रही हैं, चाहे वो आपकी इंग्लिश की हो, चाहे वो आपकी पूरी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की हो, चाहे वो रीजनिंग की हो, चाहे वो करंट अफेयर्स की हो, ठीक है। उसमें आपका प्लानर भी दिया गया है कब कब कौन कौन सी क्लासेस चलने वाली हैं आपकी। तो अगर आप करना चाहते हैं, इसमें आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस के लिए मॉक टेस्ट भी दिए जाएंगे। सो अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो आप इसको ले सकते हैं। ये बैच आपका टू वन टू फोर का ज़रूर है, लेकिन अगर आप इसमें कोड यूज़ करेंगे Y four eight four, so you will get the maximum discount over here. आपको ये बैच कितने का मिल जाएगा, टू जीरो सेवन फोर रुपीज़ का। कैन यू सी दिस? क्या क्या मिल रहा है फिर से बता देती हूँ आपको। कॉन्सेप्चुअल वीडियोस मिल रही हैं, ओके, कॉन्सेप्चुअल वीडियोस मैं इधर ही से लिख देती हूँ। फिर आपकी बात करूँ मैं यहाँ पर कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चंस रिविजन भी करवाया जाएगा आपको, प्लस आपको थाउजेंड प्लस से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस दी जा रही है, और प्लस आपको यहाँ पर क्या दिया जा रहा है, mock test. So prepare yourself best, अच्छे से पढ़ाई करिए, मेहनत करिए और एग्जाम में अच्छा स्कोर करिए। बाकी कोई कंफ्यूजन होता है तो आप आफ्टर द वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके दे सकते हो। Thank you everybody, bye bye and take care.